आपको क्या लगा कि SEO कंप्लीट हो गया? अभी SEO बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि SEO को हम तब तक कंप्लीट नहीं मान सकते जब तक कि हमें डेटा को पढ़ना ना आए, डेटा को समझना ना आए। और जब भी बात होती है डेटा की तो हमारा मतलब है Google Analytics. So Google Analytics पूरा जो ये कोर्स है ये हम शुरू कर रहे हैं इस video से, क्योंकि जब भी हम कोई भी काम करेंगे हमारी वेबसाइट पर तो उसका रिजल्ट कैसा आ रहा है, कैसा वो परफॉर्म कर रही है हमारी स्ट्रैटेजी, इसका पता तभी लग पाएगा जब हमारे पास डेटा हो, हम उसको समझ पाएँ, हम एक्चुअली देख पाएँ कि कौन सी चीज़ हमारी वेबसाइट के लिए काम कर रही है, कौन सी नहीं कर रही है, और उसी के अकॉर्डिंग हम अपने फ्यूचर गोल्स बना पाएँ, फ्यूचर स्ट्रैटेजीज बना पाएँ। ठीक है, सो आज से ये Google Analytics का कोर्स शुरू हो रहा है, एक भी video मिस मत कीजिएगा। एंड इस video में पर्टिकुलरली हम बात करेंगे Google Analytics क्या है, क्यों इसे यूज किया जाता है, क्या इसे हमें मिलता है, मतलब कंप्लीट इंट्रोडक्शन हम देखेंगे Google Analytics का इस video में। तो चलिए फिर जल्दी से video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं Google Analytics की। ठीक है, सो Google Analytics नाम से थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है लेकिन बहुत ही इजी टूल है, बहुत ही इजीली हम इसको समझेंगे। बस यही है कि एक भी video मिस मत करना, क्योंकि एक भी video मिस की ना तो फिर क्या होगा कि आपसे चीज़ें रह जाएंगी, कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजीज होंगी, कुछ ऐसे कीवर्ड्स होंगे जो आप से रह जाएंगे कि आपको पता ही नहीं होगा इसका मतलब क्या है। तो एक भी video मिस मत करना, सारी वीडियोस आपको देखनी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से playlist का लिंक मिल जाएगा जहां पर कंप्लीट जो कंप्लीट Google Analytics है उसको हम समझेंगे, और ये अपडेटेड वर्जन है। ठीक है, सो जो भी लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं, जो भी चेंजेस हुए हैं, अपग्रेडेशन हुए हैं, उनको भी हम समझने के साथ साथ कंप्लीट Google Analytics समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Google Analytics होता क्या है। ठीक है, सो Google Analytics का अगर मैं बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन देखूं तो Google Analytics is a tool that provides in depth insights. Google Analytics एक टूल है जो कि प्रोवाइड करता है हमें in-depth insight कि किसी चीज के अंदर क्या हो रहा है, एकदम in-depth में हमें इनसाइट्स देता है, बिल्कुल हमें बताता है कि आखिर कैसा परफॉर्म कर रही है, कैसी परफॉर्मेंस है किसकी, into your website and businesses online performance, कि आपका बिजनेस जो है वो ऑनलाइन कैसा परफॉर्म कर रहा है, यानी आपकी जो ई कॉमर्स वेबसाइट है या फिर आपकी जो बिजनेस वेबसाइट है, आखिर उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस कैसी है, कितने लोग आपकी वेबसाइट पर आ रहे हैं, कितना वो एंगेज कर रहे हैं, कितने लोग कन्वर्ट हो रहे हैं, कितने लोग कंज्यूमर बन रहे हैं, कितनी देर तक वो आपकी वेबसाइट पर रह रहे हैं, ये सारी चीजें हमें पता चलती हैं किससे, Google Analytics से। Google Analytics जो है वो 2005 में लॉन्च हुआ था, लेकिन फॉर यूजर्स के लिए ये रेडी टू यूज हुआ था 2006 में। तो 2006 से बहुत ही बेहतरीन सर्विस प्रोवाइड करवा रहा है हमें Google Analytics. अब देखिए जैसे गूगल है तो गूगल का Google Analytics है, वैसे ही जो अदर कंपनीज हैं, अदर ब्रांड्स हैं, उनके अपने एनालिटिक्स होंगे, लेकिन Google Analytics जैसा कि गूगल सर्च इंजन से हम समझते हैं कि सबसे ज्यादा एक्यूरेट जो रिजल्ट्स मिलेंगे ना Web एनालिटिक्स के, वो आपको यहीं पर ही मिलेंगे, सबसे ज्यादा एक्यूरेट। इवन अगर आप लाइव भी ट्रैकिंग करोगे ना तो भी बहुत ही ज्यादा एक्यूरेट होगा। वो मैं आपको आने वाली वीडियोस में कुछ सैंपल्स भी दिखाऊंगी कि कितना ज्यादा एक्यूरेट है Google Analytics, ठीक है। उसी के साथ ही इसको आखिर यूज क्यों किया जाता है, तो Google Analytics यूज किया जाता है टू ट्रैक वेबसाइट्स एक्टिविटी, कि हमारी जो वेबसाइट है उस पर क्या एक्टिविटी हो रही है, जैसे कि ट्रैफिक कितना आ रहा है, कितने लोग आ रहे हैं। उस ट्रैफिक में भी हम और इंफॉर्मेशन जान सकते हैं कि जैसे ट्रैफिक सोर्स क्या है, कहां से वो लोग हमारी वेबसाइट पर आ रहे हैं, उनका जेंडर क्या है, कौन सी डिवाइस से आ रहे हैं, और भी बहुत कुछ। जब आप पूरा कोर्स कंप्लीट करोगे ना तो you would be amazed कि इतनी छोटी छोटी डिटेल्स भी गूगल हमें बताता है कि ये लोग आपकी वेबसाइट पे आए, यहाँ से आए, इस तरह से आए, सारी चीजें बताता है। उसके अलावा कितनी देर तक वो आपकी वेबसाइट पर रहे, उसके अलावा बाउंस रेट कितनी थी, कितनी जल्दी उन्होंने आपके वेब पेज को या वेबसाइट को अबैंडन कर दिया, कितनी देर तक वो एक वेब पेज पर रहे, और भी बहुत कुछ। ये सिर्फ मैंने कुछ एग्जाम्पल दिखे हैं, लेकिन बहुत सारी there are hundreds of thing जो कि Google Analytics हमें बताता है और काफी एक्यूरेटली। और इसीलिए सबसे ज्यादा, वैसे तो काफी, जैसे मैंने बताया काफी सारे टूल्स हैं और भी एनालिटिक्स के, लेकिन हम सबसे ज्यादा रिलाई करते हैं Google Analytics पर, ठीक है। सो आई होप थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर हुआ होगा आपको कि आखिर Google Analytics क्या होता है। तो Google Analytics का कंप्लीट कोर्स ये इस video से शुरू हो रहा है, ये फर्स्ट video है एंड और कंप्लीट Google Analytics course है जो कि आपको मिलेगा WsCube Tech YouTube channel पर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको playlist मिल जाएगी। अगेन बार बार कह रही हूँ, video एक भी मिस नहीं करनी है आपको, ठीक है, एक भी video मिस मत करना। फिर मुझे मत कहना कि मैम हमें समझ में नहीं आया, इस चीज में प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि SEO में भी यही हुआ था। लास्ट की जो वीडियोस थी वहां पर आप कमेंट कर रहे हो कि हमें वो चीज बताओ जो कि मैं ऑलरेडी पहले वाली वीडियोस में बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ। तो इसलिए वो तभी होता है जब आप video स्किप करते हो। तो कंप्लीट कोर्स का मतलब क्या होता है, फर्स्ट से लेकर एंड तक सारी वीडियोस देखनी है, ठीक है। अब देखो कुछ चार्ज तो हम आपसे कर नहीं रहे हैं, सिर्फ फ्री आपको कोर्स दे रहे हैं, बस एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप उन कोर्सेज से कुछ सीखो, अपनी लाइफ में कुछ वैल्यू क्रिएट करो। हम बस यही होप करते हैं और थोड़ा बहुत हमें सपोर्ट करते रहो। तो जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया ना, अभी जल्दी सब्सक्राइब कर लो एंड आगे बढ़ते हैं। सो अभी यहाँ पर ना एक छोटा सा कंफ्यूजन रहता है कि यहाँ पर बात आती है universal analytics and Google Analytics, ठीक है, दोनों में क्या डिफरेंस होता है। देखिए अभी तक हमने जितना भी Google Analytics पढ़ा होगा ना, अभी तक जो आपने पढ़ा है वो यूनिवर्सल एनालिटिक्स हमने पढ़ा है, ठीक है। और अभी भी अगर आप लॉग इन करेंगे तो यूनिवर्सल एनालिटिक्स आपको मिलेगा। इवन अगर आप किसी फर्म में काम कर रहे हैं वहां पर भी अभी तक यूनिवर्सल एनालिटिक्स ही यूज होता होगा, लेकिन गूगल ने अभी क्या किया है, इसको थोड़ा सा चेंज किया है और उस Google Analytics का जो लेटेस्ट वर्जन है, आप इस तरह से समझिए, जो Google Analytics का जो लेटेस्ट वर्जन है उसका नाम है Google Analytics 4, जिसे हम कहते हैं GA4। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो देखिए GA4 जो है ये रीनेम्ड वर्जन है किसका, हमारे Google Analytics की प्रॉपर्टी का। प्रॉपर्टी क्या होता है कि बेसिकली यूं समझ लीजिए एक प्लेटफॉर्म है, यूं समझ लीजिए कि Google Analytics पर हम अपना एक अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं, एक प्रॉपर्टी क्रिएट कर रहे हैं जिसका हम डेटा ट्रैक करें, ठीक है। तो ये जब मैं आपको प्रैक्टिकली अभी बताऊंगी नेक्स्ट वीडियोज में, तब आप समझ जाएंगे प्रॉपर्टी क्या होता है। That Google had released in 2009 in beta form, ठीक है। तो गूगल ने ये बेटा वर्जन यूज किया था, यानी जस्ट फॉर द ट्रायल, लेकिन अभी गूगल जो है कंप्लीटली जो है यूनिवर्सल एनालिटिक्स को Google Analytics 4 में कन्वर्ट कर रहा है और ये चीज अप्लाई होगी जुलाई 2023 से, ठीक है। मतलब अभी ऑलमोस्ट हमारे पास एक साल से भी ज्यादा है। तो अब यहाँ पर देखिए मैं आपको एक चीज क्लियर कर देती हूँ, अपनी जो जितनी भी India में मेजर फर्म्स हैं, एजेंसीज हैं, वो अभी तक काम कर रही हैं यूनिवर्सल एनालिटिक्स पर, ठीक है। तो इस कोर्स में इनिशियल वीडियोस में हम पूरा यूनिवर्सल एनालिटिक्स समझेंगे, एक एक टर्मिनोलॉजी समझेंगे, कैसे अकाउंट एक्सेस करना है, डेटा कैसे पढ़ना है, क्या क्या चीजें उसमें, सब कुछ समझेंगे और फिर हम मूव करेंगे GA4 पर। तो अगर मान लीजिए आपकी फर्म में या फिर जहां भी आप काम कर रहे हैं या फिर आपके बिजनेस में अगर यूनिवर्सल एनालिटिक्स पर काम हो रहा है तो आप इसको भी अच्छे से समझ जाएंगे। और GA4 तो हम करने ही वाले हैं, इस पर स्विच करने वाले हैं, क्योंकि अगर जुलाई 23 से पहले हमने पूरे हमारे जो जितने भी अकाउंट्स हैं उनको अगर GA4 में कन्वर्ट नहीं किया तो हमारा डेटा चला जाएगा, ठीक है। सो ये हम नहीं चाहते, तो GA4 जुलाई 2023 से अप्लाई होगा। तो इसीलिए पहले हम समझेंगे यूनिवर्सल एनालिटिक्स, ठीक है, और फिर हम मूव करेंगे GA4 पर। अब दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ये दोनों ही Google Analytics हैं, ये सिर्फ हमारा पुराना वर्जन है और ये हमारा नया वर्जन है जो कि अप्लाई होगा कब से, जुलाई 2023 से। तो दोनों ही हम साथ साथ में समझते जाएंगे। अभी हमारे पास ऑप्शन है कि या तो हम यूनिवर्सल एनालिटिक्स को देख सकते हैं या फिर हम GA4 को देख सकते हैं, या फिर हम दोनों को भी प्रॉपर्टी जो है क्रिएट कर सकते हैं, दोनों के अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो हम करेंगे दोनों क्रिएट ही, लेकिन सबसे पहले यूनिवर्सल एनालिटिक्स समझेंगे, फिर कुछ वीडियोस बाद में हम मूव कर लेंगे GA4 पर। सो आई होप ये चीज क्लियर हुई होगी। बस क्या चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए थोड़ा सा कि सब्सक्राइब करके रखना, एक भी video को मिस मत करना एंड video अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये जो आपके लिए जो सेक्शन लेकर आ रहे हैं that is Google Analytics, बहुत ही इंपॉर्टेंट है for the SEO purpose, for the digital marketing, काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Google Analytics के थ्रू ही हम हमारे रीमार्केटिंग कैंपेन्स बनाते हैं, हम हमारी SEO की स्ट्रेटजीज प्लान करते हैं और साथ ही जितने भी हम गोल्स डिसाइड करते हैं वो भी हमारे डेटा के बेसिस पर यानी Google Analytics के बेसिस पर ही करते हैं। तो इसलिए एक भी video मिस नहीं करनी है। साथ ही don't forget to subscribe WsCube Tech channel. Thank you so much.